Welcome to Eklavya Study Point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में हम एपिसोड नंबर 11 देखने वाले हैं। इससे पहले कि अगर आपने 10 एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप जाके देख लेना हमारे चैनल पे, आपको लिंक भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, क्योंकि हम इस एपिसोड की सीरीज़ में आपकी इतनी अच्छे से प्रैक्टिस करवा देंगे कि आपके टर्म 1 में बहुत बढ़िया मार्क्स आ जाएंगे। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप हमसे जुड़े रहिएगा, आपकी टर्म 2 की भी तैयारी हम इतनी अच्छी तरीके से करवा देंगे, ठीक है। तो आप अगर नए हमारे सब्सक्राइबर हैं या आप पहली बार देख रहे हैं हमें, तो प्लीज़ आप हमें सपोर्ट करें। तो Important Questions आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं। आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, जो मैं आपको होमवर्क कहता हूँ आप मुझे वहाँ पे भेज सकते हो अपने फोटो खींच के, जो भी आपको मैं होमवर्क दूंगा, और मेरा यूज़र नेम आपकी स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है। टेलीग्राम ग्रुप अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो class12 E S P new group, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप इसको सर्च मार के ज्वाइन कर सकते हो। वेबसाइट पे आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, W W W dot Eklavya study point dot com हमारी वेबसाइट है, तो आप प्लीज़ वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें। और आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है, हमारा प्रीमियम कोर्स अवेलेबल है आपके टर्म 1 के लिए english का, जिसमें आपको रिवीजन समरी मिलेगी। हमारे मोबाइल ऐप एकलव्य ऑफिशियल के अंदर कोर्स मिलने वाला है आपको, जो कि पेड होगा। अ, इसके अंदर आपको रिवीजन समरी मिलेगी, extract based questions मिलेंगे और MCQs मिलेंगे। जो इंटरेस्टेड बच्चा है वो जाके परचेज कर सकता है। तो आज का जो हमारा पहला एक्सट्रैक्ट है वो आपके सामने लिखा हुआ है। ये जैसा कि आप देख सकते हो लोस्ट स्प्रिंग से है कि साहेब की फैमिली के बारे में कुछ लिखा हुआ है, सीमापुरी के बारे में भी लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे लगभग 10,000 रैग पिकर्स रहते हैं, कोई यहाँ पे, अ, फैसिलिटीज नहीं है, ठीक है। तो ये सब इसमें लिखा हुआ है। अब इसका क्वेश्चन क्या आया हुआ है, हम वहां पे चलते हैं सीधा। क्वेश्चन में ये पूछा गया है, without permits but with ration cards that get their names on voters list and able them to buy grain. तो इसका मतलब क्या है, ठीक है, कि मतलब ये क्या इंडिकेट करती है line, the decision of the people to stay in Seemapuri, या the selfish and self centred nature of politicians, या the increasing population, the uncaring officials of the government. तो इसके अंदर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। जो पॉलिटिशियंस हैं वो कितने सेल्फिश हैं, ठीक है, कितने ज़्यादा वो फेक प्रोमिसेस करते हैं, ठीक है। मतलब एक तरीके से आप देख सकते हो कि उनसे वोट तो दिलवा देते हैं, वोट के लिए तो मतलब कोई दिक्कत नहीं है उनको, लेकिन बाद में उनको कोई भी सुविधा नहीं देते हैं वो। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। The word wilderness has been used in the extract to show primeval state of the place, the natural vegetation covering the place, the lack of literacy residing among the people residing there, lack of sanitation in the place. तो इसके अंदर ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। जो बहुत ज़्यादा बुरे हालात हो गए हैं कि किसी भी फैसिलिटी की वहाँ पे कोई वो ही नहीं है, मतलब आप ये समझ लो lack of any kind of facility, किसी तरीके की कोई फैसिलिटी नहीं है, बहता पानी की कोई वो नहीं है, कोई जल निकासी नहीं है, कोई ड्रेनेज नहीं है, पानी ऐसे ही पड़ा रहता है, गंदगी मची हुई है, तो इसीलिए ये यूज़ किया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Pick the option that does not refer to them.
ठीक है, इस पूरे एक्सट्रैक्ट में देम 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 बहुत बार आया है, पर वो कौन सा ऑप्शन है जो इस देम से जुड़ा हुआ नहीं है? पीपल ऑफ सीमापुरी जुड़े हुए हैं, रैग पिकर्स भी जुड़े हुए हैं, इमिग्रेंट्स फ्रॉम बांग्लादेश ये भी देम हैं, लेकिन टी स्टॉल ऑनर इससे नहीं मिलता जुलता, कोई भी इसका कोई देम से कोई लेना देना नहीं है यहाँ पे, तो ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अब हमारे सामने, select the option that list the condition of the people of Seemapuri in the extract. आपने एक्सट्रैक्ट पढ़ा, अब आपको कैसी कंडीशन लगती है सीमापुरी के लोगों की? वो फ्री हैं, वो हेल्पलेस हैं, वो ऑप्रेस्ड हैं, वो रिजनेशंस हैं, यानी कि वो रिजाइनेशन कर रहे हैं किसी चीज़ से, या वो सोरोफुल हैं, या वो होपलेस हैं। तो इसके अंदर जब आप देखोगे, ठीक है, तो आपको नजर आएगा एक तो वो हेल्पलेस हैं, बहुत ज़्यादा हेल्पलेस हैं, ठीक है, ये तो सही है। और इसके अलावा वो कहीं ना कहीं अगर देखोगे तो they resign to their condition and have accepted that they only need food which rag picking gets them. सिर्फ सिर्फ अब उनको मान लिया है उन्होंने कि अब वो जो रैग पिकिंग है उसी से ही अब उनका जो है आगे का जीवन चलने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं ऑप्शन सी सही होगा। एक तो वो लोग हेल्पलेस हैं, कोई उनकी मदद नहीं कर रहा, सभी पॉलिटिशियन सेल्फिश हैं, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट है हमारे सामने द लास्ट लेसन से। Then as I hurried by as fast as I could go, the blacksmith watcher who was there with his apprentice reading the bulletin called after me, Don't go so fast, Bub, you will get to your school in plenty of time. तो हमें ये समझ में आ गया, हमने एक्सट्रैक्ट पहले भी कर रखा है, पर कुछ डिफरेंट क्वेश्चंस होंगे इस बार इसमें। तो आइए देखते हैं क्या है। Why did Franz go as fast as he could? वो इतनी तेज तेज क्यों जा रहा था भाई Franz? Because he was late for his French lesson, या because as he wanted to meet M. Hamel before his class, या because he as he had a test, या because as it was his first sorry last French class. ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही होगा, वो लेट हो रहा था भाई, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा लेट हो रहा था, उसको वो वहाँ जाके पता चलता है कि क्या सीन था, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा लेट था, पहले तो वो टेंशन में ही था, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Select the option that list the correct inference based on the information in the extract. अभी आपके लिए होमवर्क है, ये लिख के जो भी आपको अपनी कॉपी में लिखो या कैसे भी करो, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भेजोगे मेरे कि क्या इसका आंसर हो सकता है, कि आपको वो ऑप्शन इसमें से आपको बताना है जो कि करेक्ट इन्फ्रेंस है यहाँ पे ये जो आपने एक्सट्रैक्ट पढ़ा। Watcher the blacksmith was mocking Franz for being late in his last French lesson. Franz had strategized a way to enter the class without getting noticed. Franz was suspicious of some bad news arriving from Berlin. Franz was worried because he was late and that he had a recital. तो आप बताओ इसका क्या आंसर हो सकता है, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भेज देना। What was the reason for Watcher calling out Franz? क्यों वॉचर कह रहा था कि भाई आराम से तुम पहुँच जाओगे?
Because he had read the news on the bulletin. उसको पता है कि मतलब क्या है कि आज लास्ट क्लास है, इसके बाद कुछ नहीं होने वाला है अब, ठीक है। तो इसीलिए वो कह रहा था उसे कि भाई आराम से जाओ। या he enjoyed making fun of the little boy, उसको मजे आ रहे थे भाई मजाक बनाने में। या he wanted Franz to know about the order, या he has, he was worried for Franz. तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। उसने न्यूज पढ़ ली थी, उसको पता था आज लास्ट डे है यहाँ पे जो भी पढ़ाया जाएगा, तो इसीलिए वो कह रहा था you have plenty of time, don't hurry, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Franz say that says that it was very still that day, ठीक है। फ्रांस कहता है कि बहुत स्टिल था उस दिन। He means that on that day school was, वो लास्ट लेसन जो था उस दिन स्कूल कैसा था, क्लोज्ड, क्वाइट, डिफरेंट या पीसफुल। तो स्कूल था क्वाइट, बिल्कुल शांत स्कूल था उस दिन, ठीक है, कोई हसल बसल नहीं थी। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एमसीक्यूज पे आते हैं अब हम। According to Neruda, a huge silence does good to us. With reference to the poem Keeping Quiet, which one of the following is true? Silence leads to introspection. Silence means total inactivity. Death is the ultimate silence. Silence leads to sleep. तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। साइलेंस, अगर हम शांत रहते हैं तो हम इंट्रोस्पेक्शन कर पाएंगे, अपने आप को पहचान पाएंगे, ठीक है, मेडिटेशन कर पाएंगे थोड़ी सी। सो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। I crossed to oblivion and curtain of life fell, ठीक है। This line suggest that Douglas had drowned, died, fell unconscious या फेल्ट पीसफुल। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इस लाइन से पता चलता है डगलस के बारे में हमने पढ़ा था, वो बेहोश सा हो गया था, वो मरा तो नहीं था ना, वो डूब गया था, वो बेहोशी की हालत में आ गया था। सो ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। The simile like rootless weeds, हमने पढ़ा है सिमिले जहाँ पे भी ये डिवाइस होता है पोइटिक वाला, इसमें लाइक जरूर आता है कहीं ना कहीं, तो लाइक आ रहा है तो ये सिमिले है। Like rootless weeds has been used by the poet Stephen Spender to highlight, ये किस लिए यूज किया गया है like rootless weeds? The dirty and unkempt condition of the children, that these children are unwanted by the society, that these children are like outsider in the society, या that their future is like weeds. तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जो इतनी बुरी हालत है उनकी, डर्टी हालत है, उनकी कंडीशंस बहुत बुरी हैं, तो इसीलिए ये यूज किया गया है लाइक रूटलेस वीड्स, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अब राइटिंग पे चलते हैं। आपको मैं पूरे Term 1 के हिसाब से writing section भी करवा रहा हूँ, सो प्लीज आप हमें सपोर्ट करते चलिए, ठीक है। You have lost your leather wallet containing your examination entry ticket for class 12th while traveling by bus from Banas, ठीक है, Banashankari to MG Road in Bengaluru. Write an advertisement for the same. अब आपको अगर मान लो ये डिटेल दी गई है एडवर्टीजमेंट में कि आपने अपने लेदर के वॉलेट को खो दिया है जिसमें आपके एग्जामिनेशन एंट्री टिकट है class12 की, while you are travelling by bus from, uh, Banashankari to MG Road in Bengaluru, तो आपको बताना है इसमें कैसे आप लिखोगे एडवर्टीजमेंट को।
Select the section in which you would place the advertisement. आप कौन से, अ, मतलब उसमें सेक्शन में एडवर्टीजमेंट ऐसी वाली लिखोगे, अटेंशन प्लीज या लोस्ट एंड फाउंड या मिसप्लेस्ड या सिचुएशन लोस्ट। तो ऑप्शन बी सही होगा, लोस्ट एंड फाउंड में आएगा। अगर आपको कुछ खोया होता है तो आप इस सेक्शन में लिखते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। Select the option that list the most accurate opening for the advertisement. सबसे बढ़िया ओपनिंग लाइन क्या हो सकती है इस एडवर्टीजमेंट के लिए? Lost a black leather ladies wallet, या I like my black coloured wallet which is lost, this is to inform you that I have lost, या I need help in finding my lost. तो आप बताओ इसमें से क्या एडवर्टीजमेंट में हो सकता है। आप इंस्टाग्राम पे मुझे भेज देना, ठीक है, लिख के आप कमेंट भी कर सकते हैं। Select the option with the information points to be included in the body of the advertisement. क्या क्या इंफॉर्मेशन आप इसमें लिख सकते हो अगर आप लिखते। ब्रांड की डिटेल्स, यस इंपॉर्टेंट है। थिंग्स इन द वॉलेट, ये भी आप बता सकते हो क्या क्या है उसमें, जैसे कि आपकी class12 की एंट्री टिकट और वो सब, ठीक है। Location where you lost it, कहाँ आपका ये खोया था, है ना। डे ऑफ द लॉस, ठीक है, और वेयर टू रिटर्न। तो ये आपके लिए कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं। अब आप इंफॉर्मेशन की बॉडी में इसमें से क्या क्या लिखोगे, तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही होगा। एक तो ब्रांड की डिटेल बहुत जरूरी होगी, थिंग्स इन द वॉलेट क्या क्या है उसमें और कहाँ आपने उसको खोया, तो ये आपकी बॉडी के अंदर आ जाएगा इसमें, ठीक है, जो मेन बॉडी होगी। तो ऑप्शन सी हम कह सकते हैं यहाँ पे सही हो जाएगा। What could become the contact details, इस एडवर्टीजमेंट में कॉन्टैक्ट डिटेल क्या क्या हो सकती है। नेम, यस ये तो बहुत जरूरी है। टेलीफोन नंबर बहुत जरूरी है, एड्रेस भी बहुत जरूरी है। ऑल दीज इसका सही आंसर हो जाएगा, option D will be correct here. इसी के साथ यहाँ पे हमारा एपिसोड खत्म होता है। हमें सपोर्ट करते रहिए, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और हमारी सभी वीडियोस को, समरी वाली वीडियोस को भी आप देखते रहिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।